अपार ताकत का बादशाह है ये फल। इसको खाने का सही टाइम क्या है? दोस्तों, जैसा कि थंबनेल में आपने देख लिया है, यहाँ पे मैंने क्लियरली मेंशन किया हुआ है, साइड में मैंने केले का फोटो लगाया है और उसके साइड में मैंने लिखा है अपार ताकत का बादशाह ये फल। इसका सेवन कब करें कि हमें ऐसे ऐसे रिजल्ट देखने को मिले, ऐसे ऐसे बेनिफिट देखने को मिले कि हमारे शरीर में उसका एक अलग ही एनर्जी, अलग ही ताकत हमें मिलती रहे। तो दोस्तों आइए इस वीडियो के माध्यम से हम लोग बात करते हैं केले के सेवन के बारे में, जो हमें अनेक तरह के औषधीय गुणों से भरपूर फायदे हमें दे सकता है, क्योंकि केले के अंदर अपार ताकत होती है। अगर फलों में अगर मैं बात करूं तो फलों में ताकत का बादशाह केले को ही माना गया है। अगर केले का हम नित्य सेवन करते हैं तो इससे मिलने वाले इतने ज़्यादा फायदे हमें मिलेंगे, इतने ज़्यादा गुण हमें मिलेंगे कि हमारे शरीर में अलग ही ताकत हमें मिलना चालू होगी। कमजोरी कभी नहीं आएगी लाइफ में, कभी भी। और यहाँ पे अगर मैं बात करूं ऐसे लोगों की जिनके शरीर में कोई ना कोई प्रॉब्लम है, मर्दों वाली प्रॉब्लम है, मर्दाना ताकत की बिल्कुल कमी आ गई है, ऐसी ऐसी चीजों का इस्तेमाल करना चालू कर दिया है जिसका बैड इफेक्ट उनके शरीर के ऊपर पड़ रहा है, उनके अंदर वाले सिस्टम पे पड़ रहा है। तो उस खोई हुई ताकत को और शरीर में अपार ताकत पाने के लिए, शरीर को मजबूत बनाने के लिए, शरीर को लोहे से भी मजबूत बनाने के लिए आप इसका सेवन कब करें और कैसे करें और किन बातों का ध्यान रखना यहाँ पे जरूरी है, ये चीज जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों पूरी की पूरी डिटेल जानकारी पाने के लिए आप वीडियो में मेरे साथ जरूर बने रहिए, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा खास जानकारी है। अब दोस्तों यहाँ पे हम बात करते हैं कि इसका सेवन, सबसे पहले इसके गुण के बारे में बात करते हैं दोस्तों। इसमें विटामिन बी, मैग्नीशियम और फाइबर भरपूर मात्रा में पाया जाता है। दोस्तों ये चीज़ें क्या करती हैं, ये चीज़ें हमारे शरीर में हमारे पाचन तंत्र को, हमारा जो डाइजेशन सिस्टम होता है उसको बहुत एक्टिव करती हैं, यानी कि पाचन तंत्र को बहुत ज़्यादा स्ट्रोंग बनाती हैं। और जब हमारा पाचन तंत्र बहुत स्ट्रोंग होगा, उसमें एक तरह की कोई भी किसी भी तरह की वीकनेस जब नहीं होगी, तो हमारी भूख भी बढ़ती है, हमारे शरीर में खाया पिया भी लगता है और उससे मिलने वाली ताकत भी हमें मिलती है। ये सारे के सारे बेनिफिट पाचन तंत्र के सही काम करने की वजह से हमें मिलती है। तो केले के अंदर ये गुण होते हैं कि हमारे पाचन तंत्र को और हमारे अंदर के सिस्टम को बहुत ज़्यादा मजबूती प्रदान करता है और इसके साथ साथ वीर्य शक्ति को इतना ज़्यादा बढ़ा देती है जो हमारी बुढ़ापे तक भी जवान बनी रहती है। वीर्य शक्ति में कभी कमी नहीं आने देता केले का सेवन करना। अब केले का सेवन करें कब? वैसे तो किसी भी टाइम आप सेवन कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन हम यहाँ पे आयुर्वेद की बात करते हैं। आयुर्वेद में जो लिखा गया है, आयुर्वेद में जो वर्णित है, वो लिखा गया है सुबह के टाइम पे केले का सेवन करना। इसके लाभ, इसके गुण हमें ज़्यादा मिलते हैं अगर हम सुबह के टाइम केले का सेवन करते हैं। तो दोस्तों इसका सेवन कैसे करें, कब करें? दोस्तों मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ, ये अम्लीय प्रकृति का होता है, यानी कि अम्ल की मात्रा इसमें बहुत ज़्यादा होती है, अम्लीयता होती है इसके अंदर। तो कुछ लोगों को जिनको एसिडिटी की प्रॉब्लम है या फिर जिनके शरीर में खट्टी डकारें आना, तेजाब वगैरह बनता है, तो ऐसे लोग खाली पेट इसका ओनली केले का सेवन बिल्कुल भी ना करें। वो किसी ना किसी चीज़ के साथ इसका सेवन करें, या तो दूध के साथ में सेवन करें या फिर उसका बनाना शेक बना के आप उसका सेवन करें, तो आपको फिर अम्लता की प्रॉब्लम नहीं होगी, आपको एसिडिटी की प्रॉब्लम नहीं होगी। अब दोस्तों एक्चुअल में इसका सेवन कब करना चाहिए? एक्चुअल में हमें इसका सेवन करना चाहिए नाश्ता करने के आधे घंटे बाद। ये चीज़ आप हमेशा याद रखिएगा। अगर आपने 8 बजे या 7 बजे नाश्ता किया है, अपने टाइम के शेड्यूल के हिसाब से अगर आपने 8 बजे नाश्ता किया है तो आप 8:30 बजे केले का सेवन करिए। कम से कम 3 से 4 केले आप खाइए। अगर आप एक केले का सेवन करेंगे तो आपको कॉन्स्टिपेशन होने की प्रॉब्लम हो जाएगी। अगर आप 2 केले का सेवन करेंगे तो कॉन्स्टिपेशन बढ़ने की प्रॉब्लम हो जाएगी। अगर आप 3 से 4 केले का सेवन करेंगे तो ये आपके पेट की सफाई करने के साथ साथ आपके खाने को भी बहुत अच्छा डाइजेस्ट करेगा और आपके शरीर में ब्लड भी बनाएगा, हीमोग्लोबिन भी बनाएगा, फाइबर भी बढ़ाएगा, विटामिन बी बारह की अगर कमी है तो वो भी पूरा करेगा। तो दोस्तों इतने ज़्यादा गुण हैं इसके अंदर पाए जाने वाले जो आपके शरीर में आपको 2 से 3 दिन ही इस्तेमाल करने के बाद आपको दिखना चालू हो जाएंगे, उस ताकत के रूप में, उस एनर्जी के रूप में जो पहले आप हमेशा उसकी कमी महसूस करते थे, जिस एनर्जी की आप पहले कमी महसूस करते थे, वो एनर्जी अब आपको इसके इस्तेमाल करने के बाद से ही शरीर के अंदर महसूस होना चालू हो जाएगी। तो आप इसका सेवन जरूर करें। और दोस्तों यहाँ पे मैं एक चीज और ऐड कर देना चाहता हूं, अगर आप केले को और ज्यादा हेल्दी बना के इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप इसका सेक के रूप में सेवन करिए। आपने 2 गिलास दूध लेना है, उसके अंदर 3 से 4 केले डालने हैं, उसके अंदर आपने थोड़े से बादाम, थोड़े से काजू, थोड़ी सी किशमिश, थोड़े से अखरोट, इन 3 से 4 ड्राई फ्रूट का आप उसके अंदर डालें। उसके बाद उसको ब्लेंड करें, अच्छे से घुमाएं, उसको पीस लें एक तरह से मिक्सी जार के अंदर और उसका सेक बनाएं और उसको पीजिए। दोस्तों इतनी ज़्यादा ताकत मिलना चालू हो जाएगी। और यहाँ पे मैं उन लोगों के बारे में बताऊंगा जिनके शरीर में स्पर्म काउंट बिल्कुल नहीं बनता है, जिनके शरीर में वीर्य की बहुत ज़्यादा कमी है, यानी कि शुक्राणुओं की बहुत ज़्यादा कमी है, और इसके साथ साथ में जिनको नपुंसकता आ चुकी है जिनके शरीर के अंदर, तो उससे बचने के लिए, उसको हमेशा के लिए दूर करने के लिए तो आप इस तरीके से अगर केले का सेवन करेंगे तो आपके शरीर में वो होगा जो आपने कभी सोचा ही नहीं है। तो दोस्तों आप इसका इस्तेमाल करिए और अपने शरीर को हमेशा एनर्जेटिक बना के रखिए, ताकतवर बना के रखिए, फौलादी बना के रखिए, हमेशा ताकत से भरा हुआ बना के रखिए, हमेशा वीर्यवान बना के रखिए। तो आप इन सारी की सारी चीज़ों को बना के रखिए और अपने शरीर को हमेशा हेल्दी भी रखिए। तो दोस्तों अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें, चैनल के साथ जुड़ें, सब्सक्राइब करके घंटे वाले बटन को दबा लें ताकि ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव जानकारी आपको भविष्य में हमेशा मिलती रहे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही है। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।